हाँ जी मेरी यूट्यूब फैमिली, क्या हालचाल है आप सब? क्या है, होप बहुत ज़्यादा मज़े में हो गए आप सब। आज आपके लिए एक बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट मैं लेके आया हूँ। मेरे पास है nanoleaf के light panels. क्या है nanoleaf? Nanoleaf है ब्रांड और यहाँ पे इनके तीन प्रोडक्ट्स आते हैं जो कि बेसिकली मॉड्यूलर लाइट्स हैं, जिनको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। कलर से लेकर शेप अपने हिसाब से आप पिक कर सकते हो। nanoleaf के तीन प्रोडक्ट रेंजेस हैं। पहला है शेप्स, दूसरा है कैनवस, उसके बाद आते हैं light panels. तो तीसरा जो है light panels, यहाँ पे ट्रायंगल आपको मिलेगा। जो कैनवस है उसके अंदर हमें स्क्वायर शेप मिलती है और जो शेप्स वाला फर्स्ट प्रोडक्ट है वहां पे हमें मिलता है हेक्सागन शेप। और मैंने यहाँ पे किया है ट्रायंगल के लिए एक वॉल है मेरे लेफ्ट साइड पे, वो वॉल पूरी एम्प्टी पड़ी है और वहां पे मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ nanoleaf. तो सबसे पहले करते हैं UNBOXING, आपको सेटअप दिखाता हूँ, उसके बाद ऐप का लेआउट दिखाऊंगा और किस तरीके से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो, और लास्ट में हम बात करेंगे प्राइस की। तो अब बिना टाइम वेस्ट के करते हैं UNBOXING. तो बॉक्स का सारा कंटेंट है हमारे सामने। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ये जो ये ट्रायंगल शेप है, ये है हमारा लाइट पैनल। और UNBOXING से पहले आपको दो बॉक्स दिख रहे होंगे, अभी हमने ये वाला अनबॉक्स किया है, इसके अंदर थे नाइन light panels और यहाँ पे एक्सपेंशन पैक मैंने मंगाया है जिसके अंदर सेम यही कंटेंट होगा, बस तीन इस तरीके के light panels मैंने और ऑर्डर कर दिए हैं ताकि टोटल हो जाए बारह और एक अच्छी शेप मैं बना पाऊँ। आप चाहो तो थर्टी पैनल किट भी ऑर्डर कर सकते हो nanoleaf की वेबसाइट से, बट वो थोड़ी एक्सपेंसिव थी मेरे लिए, तो इसलिए मैं बारह पैनल पे ही एडजस्ट कर रहा हूँ। अब अगर मैं कंटेंट्स की बात करूं कि क्या क्या मिलता है बॉक्स के अंदर, तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे मिलते हैं ये light panels और इसके साथ ही हमें यहाँ पे मिलते हैं स्टेंसिल पेपर। light panels को लगाने से पहले आप इनको वॉल के ऊपर चिपका सकते हो और शेप जो भी आप बनाना चाहो उसका आपको आइडिया मिल जाए अच्छे से, तो उसमें ये हेल्प करेंगे और इनको मैं डेफिनेटली यूज करने वाला हूं। उसके बाद यहाँ पे है कमांड स्ट्रिप, इनको वॉल के ऊपर माउंट करने के लिए आपको कोई भी ड्रिल वगैरह करने की जरूरत नहीं है। ये यहाँ पे टू साइड टेप है तो आराम से वॉल के ऊपर चिपक जाएगी। उसके बाद है कुछ कनेक्टर्स, ये कनेक्टर दिखते हैं सिम जैसे, और यहाँ पे है पावर अडेप्टर आपके light panels को ऑन या ऑफ रखने के लिए। उसके बाद यहाँ पे है कंट्रोलर, ये है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये कनेक्ट होगी आपके light panels के साथ और यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे ये जो स्पेसिफिक किट है ये आती है रिदम मॉड्यूल के साथ। ये है मेरे पास रिदम मॉड्यूल। इसका काम क्या है, म्यूजिक के साथ आप अपने light panels को सिंक कर सकते हो और जो भी म्यूजिक आप सुन रहे होगे उसके हिसाब से यहाँ पे लाइट्स जो है वो ऑटोमेटिकली चेंज होंगी रियल टाइम के अंदर। ये सारी चीजें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और एक चीज रह गई थी, वो है ये प्रोडक्ट मैनुअल जिनको हम लोग पढ़ते नहीं है। तो ये तो हो गया सारा बॉक्स का कंटेंट। अब टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, करते हैं इनको इंस्टॉल। तो ये जो वॉल है यहाँ पे मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ अपने light panels को। तो अभी जो पहला स्टेप है स्टेंसिल पेपर, यहाँ पे वॉल के ऊपर मैंने लगा लिए हैं। एक्चुअली मैंने नहीं लगाया, मेरे असिस्टेंट ने लगाए हैं। और ये जो आप देख रहे हो ये एच शेप है, मेरा नाम happy aujla, तो पूरा तो लिख नहीं सकते थे, एच का शेप है। इन पेपर से आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलती है। तो अगर आप भी ले रहे हो nanoleaf तो सबसे पहले इन पेपर से आप शेप बना लो जो भी आप करना चाहते हो। तो ये है शेप जिसके साथ आगे हम बढ़ने वाले हैं। light panels मैंने इंस्टॉल कर लिए हैं और एच शेप आपको यहाँ पे प्रॉपर दिख रहा होगा। और ये जो सेट है, अगर एक बार मैं फिर से रिपीट करूँ तो बारह light panels मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। और ये है हमारे light panels का कंट्रोलर, ऑन ऑफ वाला बटन दिख रहा होगा और यहाँ से आप डिफरेंट सीन्स के बीच में जा सकते हो। और ये जो चीज है ये है कनेक्टर जो कि जाएगा लाइट पैनल के अंदर। और ये जो सिम कार्ड जैसा डिवाइस यहाँ पे दिख रहा है ये है लाइट कनेक्टर। ये मैंने आपको unboxing टाइम पे भी दिखाए थे। इनसे होता है क्या, जितने भी हमारे light panels हैं तो इसी की मदद से ये सारी चीजें कनेक्ट होती हैं। अब कंट्रोलर के बाद आपको दिखाता हूं दूसरा आइटम जो कि है ये रिदम मॉड्यूल। जैसा मैंने आपको बताया था ये एक स्पेशल एडिशन पैक है जो कि है रिदम मॉड्यूल के साथ। अब ये क्या करता है इसका थोड़ी ही देर में मैं आपको demo देता हूं। पहले ये जो कंट्रोलर है हमारे पास इसको कनेक्ट करते हैं अपने लाइट पैनल से। तो यहाँ पे है हमारा लाइट पैनल और अगर मैं इसके नीचे आपको दिखाऊं तो इस जगह पे जाएगा हमारा कंट्रोलर कुछ इस तरीके से। अगर मैं दिखाऊं एकदम प्रॉपर कंट्रोलर मैंने यहाँ पे लगा दिया। उसके अलावा अगर आप सारे ही light panels देखोगे आपको इस तरीके के होल्स दिख रहे होंगे। ऊपर भी अगर मैं दिखाऊं, ये जो सिम कार्ड जैसा डिवाइस है ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे हमें लगाना है। और अब आप यहाँ पे एक और लाइट पैनल भी कनेक्ट कर सकते हो। इसी तरीके से सारे लाइट पैनल कनेक्ट होते हैं, जितने आप चाहो उतने ज्यादा कर सकते हो। अब कंट्रोलर के बाद दूसरी चीज पेयर कर देते हैं, वो है हमारा रिदम मॉड्यूल। इसको मैं लगा देता हूँ इस जगह पे। अब यहाँ पे मैंने लाइट्स ऑफ कर दी हैं ताकि आपको अच्छे से इनका इफेक्ट मैं दिखा पाऊँ। ऑन करते हैं अपने लाइट panels को। वो अब यहाँ पे लाइट्स ऑन हो गई हैं तो दिखा देता हूँ आपको ऐप कि किस तरीके से हम यूज कर सकते हैं nanoleaf ऐप और किस तरीके से हम इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। तो अभी ऐप के अंदर हूँ मैं और सबसे पहले आपको लेके चलता हूँ मोर वाले सेक्शन में जो कि आपको एकदम बॉटम राइट में दिख रहा होगा। यहाँ पे है बेसिकली हमारी सेटिंग्स। तो सेटिंग्स में ब्लू माउंटेन जो है ये है मेरा यूजर नेम। इसके अंदर अगर मैं जाता हूँ तो यहाँ से मैं लॉग आउट कर सकता हूँ। और उसके अलावा माई डिवाइसेस में लिस्ट होगी आपके डिवाइसेस की, तो कुछ डिवाइसेस यहाँ पे शो हो रहे हैं जो मैं अभी यूज कर रहा हूँ। और यहाँ पे रूम्स हैं, रूम्स के अंदर भी वही सेम चीज होगी, कहाँ कहाँ पे कौन सा डिवाइस आपने इंस्टॉल किया है। और यहाँ पे ये जो रिमोट सेक्शन है इसके अंदर चलते हैं। इस तरीके का एक फिजिकल रिमोट आता है जो कि फिफ्टी डॉलर्स का आप nanoleaf की वेबसाइट से ऑर्डर कर सकते हो। उसके बाद है यूजर्स, आप यहाँ पे जिनके साथ भी अपनी आईक्लाउड आईडी शेयर कर रहे हो उनको ऐड कर सकते हो एज अ यूजर। उसके बाद है सेटिंग्स। सेटिंग्स में अगर मैं आता हूँ सबसे ऊपर मुझे दिख रही है मेरी ईमेल आईडी, उसके बाद सॉफ्टवेयर अपडेट, कलर कैलिब्रेशन और उसके अलावा कुछ भी खास नहीं है। उसके बाद एक चीज है यहाँ पे लेआउट असिस्टेंट। यहाँ पे आप अपने nanoleaf को अपने हिसाब से बना सकते हो, जो भी आप डिजाइन बनाना चाहो वो बना सकते हो। और रेडी फॉर एयर पर क्लिक कर कर जिस भी जगह इंस्टॉल करना चाहो वर्चुअली उसको देख सकते हो। तो ये एक अच्छा फीचर है, बट मैं इसकी जगह प्रेफर करता हूँ स्टेंसिल पेपर। उसके बाद है स्केड्यूल। इस वाले फीचर को समझाने की I don't think ज्यादा जरूरत है, क्योंकि इसका मतलब है आप अपने हिसाब से जिस भी टाइम पे आप चाहते हो एक सीन को सेट करना आप कर सकते हो कि इस टाइम पे ऑन हो, इस टाइम पे ऑफ हो, ऐसे कलर्स हो, वो सारी चीजें आप स्केड्यूल के अंदर कर सकते हो। एक्सप्लोर में अगर मैं आऊं, एक्सप्लोर बेसिकली है प्रोडक्ट मैनुअल, जहां पे इन्होंने बताया हुआ है कि किस तरीके से आप यूज कर सकते हो इस ऐप को और nanoleaf प्रोडक्ट्स को। उसके बाद है smart इंटीग्रेशन। आप इसको किसी भी smart असिस्टेंट के साथ यूज कर सकते हो। मैं यूज कर रहा हूं सीरी के साथ। मैं डिस्कवर है बेसिकली प्ले स्टोर, जहां से आप डिफरेंट सीन्स। सीन्स ये लोग बोलते हैं बेसिकली प्रीसेट्स को, जो कलर के प्रीसेट्स हैं आप वो ऑर्डर कर सकते हो। अगर इस पर क्लिक करते हैं, ये है हमारे रिदम मॉड्यूल के प्रीसेट्स या सीन्स, जो भी आप कहना चाहो। nanoleaf की जो लैंग्वेज है वो है यहाँ पे सीन्स। और अब आते हैं हम लोग डैशबोर्ड के अंदर। ये है सबसे मेन सेक्शन जहाँ से सारी चीजें ऑपरेट होंगी। और मैंने अंधेरा इसलिए किया हुआ है यहाँ पे ताकि आपको अच्छे से कलर दिखे। मैं लाइट्स ऑन कर रहा हूँ तो कलर इतने अच्छे से पता नहीं चल रहे हैं। अभी जो ब्राइटनेस है और हंड्रेड पे तो ये बहुत ज्यादा ब्राइट हो जाता है। तो इस वीडियो के लिए मैं इसको रखता हूँ थर्टी फोर के ऊपर। अब सबसे पहले चलते हैं ये जो प्लस के ऊपर आइकन है इसके अंदर, यहाँ से आप सॉलिड कलर्स पिक कर सकते हो। तो आप देख रहे हो यहाँ पे ग्रीन, येलो, रेड, जो भी आप कलर पिक करना चाहो आप यहाँ से कर सकते हो। और ये जो स्लाइडर है इससे ब्राइटनेस जो है वो कम या ज़्यादा हो सकती है, आपके ऊपर आप कितनी रखना चाहते हो। और इस वीडियो के लिए मैं कलर रखता हूँ ये वाला। और उसके बाद है व्हाइट, यहाँ पे आप डिफरेंट शेड्स रख सकते हो टेम्परेचर की, कूल, हॉट, और इसको मैं मिडल में रखता हूँ। उसके बाद है एडवांस सेक्शन, जहाँ जहाँ से आप कलर्स पिक कर सकते हो। तो यहाँ से आप देख सकते हो मैं जैसे जैसे इस स्लाइडर के साथ खेल रहा हूँ कलर चेंज हो रहे हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको दिखाऊंगा, जो सबसे पहले स्टार वाला आइकन है ये है फेवरेट आइकन। तो ये है सीन्स या प्रीसेट। अगर मैं यहाँ पे स्वाइप करता हूँ तो अगर अब यहाँ पे मैं स्टार के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये चले गया है फेवरेट वाली लिस्ट में, आप देख सकते हो कलर बर्स्ट। उसके बाद ये जो सेक्शन है सेकंड सेक्शन, यहाँ से वही सेम चीज है, डे लाइट अगर आप करना चाहो, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो कलर चेंज होते हैं। अब आ जाते हैं सीन्स के ऊपर। सीन्स बेसिकली प्रीसेट है डिफरेंट डिफरेंट कलर्स का। तो नॉर्दर्न लाइट्स पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, अभी आप लोग देखना कलर्स कैसे शिफ्ट होंगे। तो ये देख सकते हो अभी हम लोग चले गए हैं नॉर्दर्न लाइट्स के ऊपर, ब्राइटनेस हो गई है फुल, इसको मैं थर्टी फाइव पे रखता हूँ। उसके साथ ही ऐसे काफ़ी सारे और कलर हैं जैसे नेटफ्लिक्स एंड चिल। तो अगर आप मूवी देख रहे हो लिविंग रूम में तो एक अच्छा कलर आपको मिल जाएगा। और जब भी कोई नया सीन आप पिक करोगे ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली हंड्रेड पे चले जाएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और यहाँ पे डिस्कवर मोर के अंदर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो नए नए सीन्स या नए प्रीसेट्स बिल्कुल फ्री में। बेसिकली जैसे हम लोग थीम्स वगैरह डाउनलोड करते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन में, वही काम है। और अब आते हैं सबसे फन चीज़ पे, ये है रिदम मॉड्यूल का टेस्ट। और लास्ट चीज़ है जो मैं दिखाऊंगा आपको इस वाली ऐप में। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही मैं बोलूंगा मेरी वॉइस को ये पहचान लेगा और उसके हिसाब से जो लाइट्स हैं वो चलेंगी। तो एक demo मैं देता हूँ और ये पॉसिबल है सिर्फ रिदम मॉड्यूल की वजह से। तो म्यूजिक के अंदर मैं गया, मैंने यहाँ पे फायरवर्क्स वाला चूज कर लिया, कोई भी लाइट अभी नहीं है। हेलो, तो ये आवाज को पहचानता है, तो आवाज के हिसाब से यहाँ पे लाइट्स आती हैं। तो अगर म्यूजिक वगैरह सुन रहे हो तो पूरा डिस्को वाला इफेक्ट आपको यहाँ पे मिलेगा। अब मैं सेलेक्ट करता हूँ shooting stars. Hello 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 hello, mic testing mic testing, one two one two. Sound bar के अंदर आ गए हैं। तो ये है पॉसिबल सिर्फ रिदम मॉड्यूल से। ऐप को यूज करना बहुत ज्यादा इजी है और आज दो दिन हो गए हैं nanoleaf यूज करते हुए। एक चीज ने मुझे परेशान किया, बाकी सारी चीजें तो मुझे पसंद ही आई हैं, और वो चीज है वाईफाई नेटवर्क। तो यहाँ पे जो nanoleaf है वो टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज के ऊपर ही काम करता है। फाइव गीगाहर्ट्ज वाला नेटवर्क nanoleaf एक्सेप्ट नहीं करता है। और एक बार जब आपने पेयर कर लिया अपनी ऐप के साथ अपने nanoleaf light panels को। उसके बाद क्या पंगा है, अगर आप ऐप यूज करना चाहते हो तो आपको फाइव गीगाहर्ट्ज से हटकर टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज वाला नेटवर्क पे कनेक्ट करना पड़ेगा अपने फोन को, उसके बाद ही आप ऐप को यूज कर पाओगे। तो वो चीज ने मुझे थोड़ा सा अनॉय किया, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे डिवाइसेस हैं जो मैं यूज करता हूँ डे टू डे लाइफ में, और वहां पे मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है। मैं नॉर्मल अगर मोबाइल डेटा पे भी हूँ तो भी मैं ऐप चला सकता हूँ, बट यहाँ पे अगर मुझे ऐप यूज करनी है तो पहले मुझे वाईफाई नेटवर्क पे जाना पड़ेगा जो कि होगा टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज वाला। तो ये एक छोटी सी प्रॉब्लम है जिसने मुझे तंग किया। उसके अलावा सारी ही चीजें मुझे बहुत ही कमाल लगी। प्राइस की अगर मैं बात करूं तो ये वाला जो स्पेसिफिक मॉडल है इसका प्राइस है two hundred U S dollars, one ninety nine point ninety nine है, तो मैं टू हंड्रेड ही कर देता हूं राउंड कर कर। यहाँ पे इसके अंदर मुझे रिदम मॉड्यूल भी मिला है, बट ये कुछ टाइम के लिए ही ऑफर आता है। यूजुअली अगर आपको रिदम मॉड्यूल अलग से लेना है तो उसके लिए पचास डॉलर आपको पे करने पड़ते हैं। और यहाँ पे इसके साथ ही मैंने एक एक्सपेंशन पैक भी ऑर्डर किया था जिसके लिए मुझे एडिशनल देने पड़े सिक्सटी यू एस डॉलर्स। तो टोटल ये वाला जो पैकेज है मुझे पड़ा है तीन सौ डॉलर का, क्योंकि टैक्स भी ऐड होता है। और अगर मैं इंडियन प्राइस की बात करूं तो इंडिया में अभी जो मैं देख रहा हूं अमेजॉन के ऊपर वो है इक्कीस हजार चार सौ पचास। लेने में इंटरेस्टेड हो तो इंटरनेशनल और इंडियन लिंक्स मैंने दिए हुए हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप क्लिक कर कर ले सकते हो अपने लिए nanoleaf. और आप मुझे बताओ कैसा लगा आपको ये वाला प्रोडक्ट, कैसी लगी वीडियो। मुझे रहेगा आपके कमेंट्स का इंतजार। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करो मेरे चैनल को सब्सक्राइब। अब मिलता हूं कल आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।